हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जहां पर हम आज बात करेंगे फेस पर होने वाले pimples यानी कि मुहासों के बारे में, और साथ ही साथ जानेंगे कुछ घरेलू उपचार कि जिनसे हम मुहासों से छुटकारा पा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि चेहरे पर pimples यानी कि मुहासे क्यों होते हैं। दोस्तों, स्किन एक्सपर्ट्स बताते हैं कि आमतौर पर त्वचा पर मौजूद ऑयल ग्रंथियां स्किन को ऑयली बनाए रखती हैं, जिसके कारण स्किन मुलायम और सुरक्षित रहती है। लेकिन जब इन ग्रंथियों में तेल सामान्य से ज्यादा बनने लगता है तो त्वचा की बाहरी सतह कई बार ब्लॉक हो जाती है, तो ये तेल स्किन से बाहर नहीं निकल पाता। ऐसे में ग्रंथियों में कीटाणु पनपकर इन्फेक्शन पैदा करते हैं, जो मुहासों के रूप में चेहरे और शरीर के अन्य हिस्सों पर नजर आते हैं। इसके अलावा pimples की वजह हार्मोनल बदलाव को भी माना जाता है। तो आइए विस्तार से जानते हैं pimples से छुटकारा पाने के कुछ घरेलू उपचारों के बारे में। नंबर एक, एलोवेरा। दोस्तों, पिंपल हटाने का घरेलू उपाय एलोवेरा जेल होता है। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण बैक्टीरिया की वजह से होने वाले पिंपल को पनपने से रोकने के साथ ही इससे संबंधित सूजन को भी कम करते हैं। साथ ही एलोवेरा में मौजूद एंटीसेप्टिक गुण भी बैक्टीरिया को त्वचा पर पनपने से रोकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए एलोवेरा के पत्ते से ताज़ा जेल निकालें और सीधे पिंपल वाले हिस्से पर लगा लें। करीब 15 से 20 मिनट बाद चेहरे को ठंडे पानी से धो लें। नंबर दो, नारियल का तेल। दोस्तों, नारियल के तेल में जीवाणुरोधी यौगिक के साथ ही विटामिन ई होता है। इसी वजह से नारियल के तेल का इस्तेमाल पिंपल हटाने के उपाय और इसकी वजह से चेहरे में पड़ने वाले धब्बों के उपचार के रूप में किया जा सकता है। इसके अलावा नारियल तेल त्वचा को मॉइस्चराइज करके नरम रखने के साथ ही स्किन इन्फेक्शन से बचाने में भी मदद करता है। नारियल तेल का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले इसकी कुछ बूंदों में थोड़ा सा शहद मिलाएं, फिर इसे अच्छे से फेंटकर अपने चेहरे पर लगा लें और कुछ ही देर बाद चेहरे को गुनगुने पानी से धो लें। नंबर तीन, मुल्तानी मिट्टी। दोस्तों, मुल्तानी मिट्टी भी मुहासे हटाने के घरेलू नुस्खों में से एक है। दरअसल मुहासे त्वचा की तेल ग्रंथियां द्वारा सीबम बनाने की वजह से होते हैं। सीबम एक ऑयली सब्सटेंस होता है जो त्वचा बनाती है। मुल्तानी मिट्टी त्वचा में बनने वाले इस प्राकृतिक तेल को सोखकर चेहरे पर जमी गंदगी को साफ करती है। इसी वजह से माना जाता है कि मुल्तानी मिट्टी का इस्तेमाल करने से चेहरे पर मुहासे कम हो जाते हैं। मुल्तानी मिट्टी चेहरे के दाग धब्बों को भी कम कर सकती है, क्योंकि यह त्वचा को गहराई से साफ करती है। इसे इस्तेमाल करने के लिए तीन चम्मच मुल्तानी मिट्टी में एक चम्मच शहद और जरूरत के हिसाब से गुलाब जल मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें और उसके बाद इसे चेहरे पर लगाएं और कुछ ही देर बाद चेहरे को धो लें। नंबर चार, सेब का सिरका। दोस्तों, pimples ट्रीटमेंट के घरेलू उपचार में सेब का सिरका भी शामिल है। त्वचा के पीएच लेवल में असंतुलन यानी कि इम्बैलेंस होने की वजह से भी मुहासे हो जाते हैं। इसी वजह से पिंपल हटाने के उपाय के रूप में सेब के सिरके का इस्तेमाल किया जाता है। दरअसल सेब का सिरका त्वचा के पीएच को संतुलित करने का काम करता है, और इसके अलावा सेब के सिरके के एंटीबैक्टीरियल गुण एक्ने बैक्टीरिया को खत्म करके मुहासे को कम कर सकते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए एक चम्मच सेब के सिरके में आधा चम्मच पानी मिलाकर चेहरे पर लगाएं और कुछ ही देर बाद चेहरे को पानी से धो लें। नंबर पाँच, लहसुन। दोस्तों, लहसुन को भी पिंपल हटाने का तरीका माना जाता है। इसमें एलिसिन होता है जो एंटीबैक्टीरियल की तरह काम करता है। यह त्वचा को बैक्टीरिया फ्री रखने के साथ ही इन्हें पनपने से रोकने का काम भी करता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए ज़रूरत के हिसाब से लहसुन का पेस्ट बनाकर तैयार कर ले और इसमें थोड़ा सा शहद और पानी की कुछ बूंद डालकर चेहरे पर इन्फेक्टेड जगह पर लगा लें। मिक्सचर लगाने के बाद जब सूख जाए तो त्वचा को धो लें। नंबर छह, अरंडी का तेल। दोस्तों, कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल त्वचा की गंदगी को साफ करने का काम करता है। साथ ही अरंडी के तेल में त्वचा संबंधी समस्याओं से लड़कर स्किन को स्वस्थ और मुलायम बनाने का काम भी करता है। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल गुण भी पाए जाते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए ज़रूरत के हिसाब से अरंडी के तेल में एलोवेरा का जेल मिलाकर चेहरे पर लगा लें। मिक्सचर के सूख जाने पर त्वचा को गुनगुने पानी से धो लें। नंबर सात, हल्दी। दोस्तों, हल्दी का उपयोग भी पिंपल हटाने में किया जाता है। साथ ही हल्दी में करक्यूमिन भी होता है जो एंटी इन्फ्लेमेटरी के साथ एंटी माइक्रोबियल गुण भी प्रदर्शित करता है। ये गुण मिलकर पिंपल व मुहासों को ठीक करने में मदद करते हैं। इसे इस्तेमाल करने के लिए चुटकी भर हल्दी में शहद मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें और इसे चेहरे पर 20 मिनट तक लगा रहने दें। उसके बाद अपने चेहरे को धो लें। नंबर आठ, सेंधा नमक। दोस्तों, पिंपल हटाने का आसान तरीका सेंधा नमक भी है। इसमें मौजूद मैग्नीशियम हॉर्मोन्स को बैलेंस करके मुहासे के लक्षण को कम करने में मदद करता है। इसके अलावा ये स्किन में मौजूद डेड सेल्स को भी साफ करके त्वचा को स्वस्थ और मुलायम करने में मदद करता है। इसे इस्तेमाल करने के लिए आप थोड़ी सी रुई लें और उसे सेंधा नमक के पानी में डुबोकर अपने मुहासों पर लगा लें। करीब 20 से 3 मिनट तक मुहासों पर लगा रहने के बाद उन्हें हटाकर अपना चेहरा धो लें। तो दोस्तों, ये थे पिंपल से छुटकारा पाने के लिए कुछ घरेलू उपाय। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। इससे जुड़ा हुआ कोई भी अगर सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह की फायदेमंद जानकारी पाने के लिए देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल। शुक्रिया।